तो हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Google AdWords के अकाउंट के सस्पेंशन के बारे में। आज की डेट में Google AdWords बिना बताए, बिना किसी नोटिफिकेशन के Google AdWords का अकाउंट जो है सस्पेंड कर दे रहा है। तो ऐसे में हमेशा ये सवाल आता है लोगों के मन में कि अगर Google AdWords में मैंने अपना पैसा डाल रखा है तो अगर अकाउंट सस्पेंड हो जाएगा तो क्या मेरा पैसा मुझे वापस मिलेगा या नहीं मिलेगा, और क्या रीज़न है जिसकी वजह से मेरा एडवर्ड्स का अकाउंट जो है सस्पेंड हो जा रहा है, क्या हम उसे फिर से recover कर सकते हैं या नहीं। तो इन्हीं सारी बातों पे आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे। So hey guys, welcome back to my channel digital Kaka. मेरा नाम राहुल राय है और आप चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर दीजिएगा ताकि नेक्स्ट वीडियो जैसे अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए चलते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, बहुत सारे मेरे जो फ्रेंड्स हैं, जो मेरे सब्सक्राइबर्स हैं, जो मेरे व्यूअर्स हैं, उनका ईमेल आता है मुझे, इंस्टाग्राम पे मैसेज आता है कि Google AdWords बिना किसी नोटिफिकेशन के उनके अकाउंट को सस्पेंड कर दिया, इवन उन्होंने कोई भी गलती नहीं करी। तो क्या ऐसा रीज़न है जिसकी वजह से Google AdWords जो अकाउंट को सस्पेंड कर दे रहा है और बिना किसी नोटिफिकेशन के? तो दोस्तों, आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा, Google AdWords अपनी पॉलिसी को लेके बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट है। अगर आपने थोड़ी सी भी मिस्टेक की तो आपका एडवर्ड्स का अकाउंट जो है सस्पेंड हो जाएगा कभी भी, और Google AdWords इसके लिए बाध्य नहीं है कि वो आपको नोटिफिकेशन देगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं अकाउंट के सस्पेंड होने का कारण क्या है। अब कुछ कारण ऐसे हैं जो कैटेगराइज हैं Google AdWords की तरफ से। तो जो पहला एक प्रॉब्लम, मेजर प्रॉब्लम है प्रोहिबिटेड कंटेंट। अब प्रोहिबिटेड कंटेंट में बहुत सारे ऐसे कंटेंट होते हैं जो आपको Google AdWords कहता है कि उसको मत प्रमोट करो, लेकिन आपने गलती से प्रमोट कर दिया तो वहाँ पे अकाउंट के सस्पेंड होने का चांस 100% हो जाता है। अब प्रोहिबिटेड कंटेंट में क्या होता है? प्रोहिबिटेड कंटेंट में जैसे न्यूडिटी वाले कंटेंट हो गए, सेक्सुअल कंटेंट हो गए, कोई वायलेंस वाले कंटेंट हो गए, इस तरह के कंटेंट को एडवर्ड्स ने प्रोहिबिटेड किया है कि आपको इस तरह के कंटेंट को नहीं प्रमोट करना है। दूसरा कारण है पेमेंट फेलियर का। अब सपोज आपने Google AdWords पे कोई पेमेंट करा, पेमेंट कर रहे हैं आप अपने क्रेडिट कार्ड से, अपने डेबिट कार्ड से, बट वो पेमेंट फेल हो गया किसी रीजन से, तो Google AdWords को लगता है कि ये सस्पिशियस पेमेंट है। Google AdWords कभी भी ये जानने की कोशिश नहीं करता है कि मे बी आपके अकाउंट में पैसा नहीं है, मे बी आपके बैंक की तरफ से कोई प्रॉब्लम हुआ है। अगर आपका जो पेमेंट आप कर रहे हैं एक या दो बार फेल हो गया तो सस्पिशियस पेमेंट काउंट कर लेता है उसको और आपके अकाउंट को सस्पेंड कर देता है। अब तीसरा रीज़न है जैसे क्लॉकिंग। अब बहुत सारे ऐसे लोग हैं, क्या है कि ऐड में कोई कंटेंट और दिखाते हैं, ऐड कुछ और दिखाते हैं, लैंडिंग पेज कुछ और होता है, यानी कहीं पे भी कुछ मैच नहीं करता उनका लैंडिंग पेज और उनका ऐड का, तो वहाँ पे भी जो है आपके अकाउंट को सस्पेंड कर दिया जाता है। तो बेसिकली आपको कोशिश यही करना है, आपने जो ऐड बनाया, जिस टॉपिक पे ऐड बना रहे हैं उसी से रिलेटेड वही लैंडिंग पेज आपका होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपने ऐड कुछ और बनाया, लैंड कहीं पे और करा दिया। ये क्लॉकिंग में आता है और यहाँ से भी अकाउंट सस्पेंड होता है। और जो नेक्स्ट रीज़न है, जैसे आपने किसी कंपनी का ट्रेडमार्क यूज़ किया, किसी दूसरे बिजनेस का नाम यूज़ किया बिना उनके परमिशंस के, ठीक है, तो यहाँ पे भी अकाउंट सस्पेंड हो जाता है। यानी आपको सिर्फ अपने कंपनी का आपका जो बिजनेस खुद का है, जिसका पेटेंट है आपके पास, उसी का ऐड आप चलाएं, नहीं तो आपका अकाउंट सस्पेंड हो जाएगा। और जो नेक्स्ट रीज़न है, जैसे Google AdWords की तरफ से कुछ हेल्थ से रिलेटेड प्रोडक्ट जो होते हैं, हेल्थ से रिलेटेड, जैसे कुछ सप्लीमेंट होता है, कुछ ऐसी दवाएं होती हैं जिसका Google AdWords कहता है कि आपको प्रमोट नहीं करना है Google AdWords में। ख़ास तौर से इंडिया में ये प्रोहिबिटेड है, बट कुछ अदर कंट्रीज़ में आप प्रमोट कर सकते हो। तो कुछ सप्लीमेंट, कुछ मेडिकल इक्विपमेंट से रिलेटेड चीज़ें आप Google AdWords पर नहीं प्रमोट कर सकते हो। लेटर Google AdWords का अपडेट आया है हेल्थ से रिलेटेड मेडिसिन और बाकी की चीज़ों को प्रमोट करने के लिए वो काम कर रहे हैं, यानी बाद में आप कर सकते हो बट अभी नहीं कर सकते हो। तो ये जो रीज़न मैंने आपको बताया, ये सारे रीज़न ऐसे हैं जो आपके एडवर्ड्स के अकाउंट को सस्पेंड कर सकते हैं। पहले जो ऐड डिसअप्रूव होता था, बट अब ऐड डिसअप्रूव नहीं होता है, सीधे अकाउंट सस्पेंड हो जाता है। अब नेक्स्ट रीज़न है, जैसे आपका कोई वर्डप्रेस पे वेबसाइट है, वो ऑलरेडी कभी हैक हुआ है या उसमें कोई मालवेयर आ गया है और आपने उस साइट को प्रमोट किया Google AdWords पे, तो वहां पे भी आपका जो है एडवर्ड्स का अकाउंट जो है सस्पेंड हो जाएगा। तो दोस्तों ये सारे रीजन्स हैं, ये सारे कारण हैं, अगर आप इसको ध्यान से समझते हो तो आपका अकाउंट सस्पेंड नहीं होगा। अब बात करते हैं दूसरी कि अगर सपोज चलो मान लो एडवर्ड्स का अकाउंट जो है सस्पेंड हो ही गया, तो अब क्या कर सकते हैं, उसको recover कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, और जो पैसा है हमारा उसमें वो वापस हमें मिल सकता है कि नहीं मिल सकता है। जब आपका अकाउंट सस्पेंड होता है तो Google AdWords आपको एक मेल करता है और उसमें साफ-साफ मेंशन होता है कि ये आपकी गलती नहीं है और आपका अकाउंट सस्पेंड हो गया है, तो आप यहाँ पे अपील कर सकते हैं। तो सिंपली आपको उस अपील फॉर्म पे क्लिक करना होगा और कुछ डिटेल्स एडवर्ड्स की तरफ से मांगा जाता है जिसको फिल करना होता है, और आपको एक रिक्वेस्ट करनी होती है कि ये गलती मेरी नहीं थी और ये बाय मिस्टेक हो गया, प्लीज़ इसको एक्टिवेट किया जाए। तो ये इस तरह से आप अपील करके recover कर सकते हो अपने अकाउंट को। मैंने अपने एक दो अकाउंट को recover किया था इस तरह से, ठीक है। और जो नेक्स्ट बात है कि आपका पैसा वापस मिलेगा कि नहीं मिलेगा, तो सेम मेल में ये भी मेंशन रहेगा कि अगर आपका पैसा है इसमें तो आप रिफंड के लिए भी रिक्वेस्ट कर सकते हैं। तो रिफंड पे रिक्वेस्ट करके आप अपने पैसे को विद इन वन वीक वापस भी ले सकते हैं, बट उस केस में आपका अकाउंट जो है एक्टिवेट नहीं होगा, बट रिफंड आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत सारे लोगों के द्वारा पूछा जा रहा था, तो मुझे ये ज़रूरी लगा कि इस पे एक वीडियो बनाना चाहिए। तो उम्मीद है वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल होगी। तो प्लीज़ चैनल को एक बार ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much for watching my video.